Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए एक Paragraph लेके आई हूँ, इसको हम रीड करेंगे और इस Paragraph की हेडिंग है हैबिट्स। हैबिट्स मीन्स आदतें, और इसके थ्रू हम सीखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट word meanings. यहाँ पे जो अंडरलाइन किए हैं वो तो है 24 न्यू words, लेकिन मैं साथ-साथ जो थोड़ा इजी वाले words हैं सबकी आपको हिंदी मीनिंग भी देती जाऊंगी और साथ में सेंटेंस स्ट्रक्चर जो होगा और पार्ट्स ऑफ स्पीच होगा, ग्रामर रिलेटेड टॉपिक्स होंगे, वो भी समझाऊंगी। तो आपके लिए ओवरऑल वीडियो बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो इसी के साथ वीडियो को कर दीजिए लाइक, और पसंद आएगा अगर आपको तो इसे शेयर ज़रूर करना, और चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel. आपके लिए इसी तरीके से नॉलेजेबल वीडियोस मैं रोज़ लेके आती हूँ। तो इस Paragraph के थ्रू यहाँ पे मैंने आपके लिए लिखा है Boost Your Vocabulary, क्योंकि जब भी आप रीडिंग करते हो तो vocabulary आपको काफ़ी कुछ नई सीखने को मिलती है, इसलिए उसको बूस्ट मिलता है, मतलब बढ़ाइए अपनी vocabulary शब्दकोश को। Habits play a significant role in our daily lives. Habits आदतें, play a significant, significant means महत्वपूर्ण, और रोल भूमिका, डेली रोज, लाइव्स जीवन में। और यहाँ पे जो प्ले है इसका मतलब है रखती हैं, मतलब खेलना नहीं है इसका मीनिंग, इसका है कि स्थान रखती हैं। तो हम इसका मीनिंग इस तरह से बोलेंगे कि आदतें, हमारी आदतें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में। तो देखिए इस सेंटेंस में हैबिट्स जो है वो प्लूरल सब्जेक्ट है, क्योंकि इसी के ही बारे में हम बात कर रहे हैं, एक हैबिट की नहीं, आदत की नहीं, आदतों की। तो प्लूरल हो गया सब्जेक्ट, इसीलिए यहाँ पे वर्ब भी प्लूरल फॉर्म में लगा हुआ है प्ले। अगर एक ही आदत की बात करते हैबिट, तो यहाँ हो जाता प्लेज, हैबिट प्लेज, लेकिन यहाँ हैबिट्स है सब्जेक्ट तो हो गया plural verb. They habits play a significant role in our daily lives, तो यहाँ सिग्निफिकेंट हो गया महत्वपूर्ण। तो रोल जो है वो नाउन है, नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है ये वाला वर्ड, सिग्निफिकेंट एडजेक्टिव है ये। नाउन को डिस्क्राइब करने वाले words हम एडजेक्टिव बोलते हैं। दे आर रूटीन बिहेवियर्स, यहाँ पे जो प्रोनाउन है नाउन के बदले सेकेंड लाइन में लग गया प्रोनाउन, इसके बदले दे मीन्स हैबिट्स, क्योंकि दे है प्लूरल है ये, उसके साथ आर यूज किया गया है। अगर एक ही हैबिट जैसे हम बोलते इट तो इज होता है। They are routine behaviours, routine means दिनचर्या वाले, रोजमर्रा की, बिहेवियर व्यवहार। That we repeat regularly, that जो कि वी हम रिपीट मीन्स दोहराते हैं, रेगुलरली नियमित रूप से। तो देखिए यहाँ पर भी जो रिपीट है वो वर्ब है, वर्ब को फिर हमने और भी डिस्क्राइब किया ऐसे बोल के कि रेगुलरली दोहराते हैं और रेगुलरली नियमित रूप से, ये एडवर्ब है।
क्योंकि ये विशेषता बता रहा है या और जानकारी दे रहा है इस वर्ब के बारे में। तो फिर से पढ़ेंगे, they are routine behaviours that we repeat regularly, often without conscious thought. Often means अक्सर, विदाउट बिना, कॉन्शियस मीन्स सचेत होकर, और थॉट हमारे विचार। तो कई बार अक्सर हम बिना किसी सचेत विचार के या सचेत होकर हम क्या करते हैं, रिपीट करते रहते हैं, दोहराते रहते हैं अपनी आदतों को, अक्सर ऐसा करते हैं। तो यहाँ पे जो ऑफन है वो भी एडवर्ब है, वो भी रिपीट को डिस्क्राइब कर रहा है कि हम दोहराते हैं अक्सर। तो ये दोनों है एडवर्ब, ये हो गया वर्ब। और without conscious thought, thought noun है, वो उसके बारे में बता रहा है ये वाला एडजेक्टिव, सचेत विचारों के। Cultivating good habits can lead to positive outcomes. Cultivating विकसित करना, लीड टू ले जा सकता है, टू पॉजिटिव आउटकम्स सकारात्मक, पॉजिटिव मीन्स सकारात्मक और आउटकम्स परिणाम, in various aspects of life, various विभिन्न, एस्पेक्ट्स पहलू, ऑफ लाइफ जिंदगी के या जीवन के। आप समझेंगे इसका meaning. Cultivating good habits can lead to positive outcomes in various aspects of life. अगर हम अच्छी आदतों को विकसित करते हैं तो हो सकता है ये हमें ले जाए सकारात्मक परिणामों की ओर, इन वेरियस एस्पेक्ट्स अलग-अलग पहलुओं में। तो हमारे लिए सब कुछ अच्छा होगा। अब अगर हमारी आदतें अच्छी होंगी तो सब कुछ हम अपने लिए अच्छा कर सकते हैं, इसलिए हमको अच्छी आदतें विकसित करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे चलो उदाहरण के तौर पर देखते हैं क्या बताया गया है। The habit of reading every day can expand one's knowledge and vocabulary. तो ये जो आप रोज करते हो, रीडिंग करते हो, रीडिंग के वीडियोस देखते हो, तो habit of reading every day, जो ये आदत है पढ़ने की रोज हर दिन, कैन एक्सपैंड, एक्सपैंड मीन्स बढ़ाना, तो वो जो है बढ़ा सकती है वंस नॉलेज, हमारी नॉलेज मीन्स ज्ञान, या किसी की, वंस किस हर, हर एक की बात की गई है कि किसी की भी नॉलेज या किसी के भी ज्ञान को बढ़ा सकती है, एंड vocabulary, vocabulary शब्दकोश। कन्वर्सली, कन्वर्स मीन्स उल्टा या ऑपोजिट, कन्वर्सली ये एडवर्ब है, तो कन्वर्सली मतलब इसके विपरीत अगर बात करें, breaking bad habits, breaking means तोड़ना, बैड हैबिट्स बुरी आदतों को तोड़ना, लाइक प्रोक्रेस्टिनेशन।
प्रोक्रेस्टिनेशन। तो प्रोक्रेस्टिनेशन जैसे बुरी आदत होती है ये प्रोक्रेस्टिनेशन, इसका मतलब होता है कि जो काम आप आज कर सकते हो उसको कल पर टालना, उसी को बोलते हैं टाल मटोल कर देना। तो ये तो बहुत बुरी आदत है, तो इसी को तोड़ना, जैसे कि breaking bad habits like procrastination और एक्सेसिव स्क्रीन टाइम। दूसरी आदत किसके लिए बताई? एक्सेसिव, बहुत ज़्यादा स्क्रीन टाइम मीन्स स्क्रीन पे होना, वो हो सकता है मोबाइल स्क्रीन पे हो, कंप्यूटर स्क्रीन पे हो, टीवी स्क्रीन पे हो, तो बहुत ज़्यादा एक्सेसिव स्क्रीन टाइम। ये जो दो चीज़ें हैं, कन्वर्सली अगर इसके विपरीत बात करें तो तोड़ना बुरी आदतों को, जैसे कि रोज़मर रोज़ हम कोई चीज़ जो आज कर सकते हैं उसको कल के ऊपर छोड़ दें, प्रोक्रेस्टिनेट कर दें, या तो बहुत ज़्यादा एक्सेसिव स्क्रीन टाइम, एक्सेसिव बहुत ज़्यादा टाइम स्क्रीन पर हम व्यतीत करें, स्क्रीन पर व्यतीत करें, बिताएं, can improve productivity and overall wellbeing. तो इम्प्रूव मीन्स विकसित कर सकता है, बढ़ा सकता है प्रोडक्टिविटी, हमारी उत्पादकता को, जितनी हमारे में कैपेबिलिटी है। तो अगर हम इन बुरी आदतों को तोड़ दें, हटा दें, तो क्या होगा, हमारी उत्पादकता बढ़ जाएगी। उतना ही टाइम जो हम वेस्ट कर रहे हैं, एक्सेसिव टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम, उसमें हम क्या प्रोडक्टिव हो सकते हैं, कुछ अच्छा काम भी कर सकते हैं, उत्पादकता बढ़ सकती है। एंड ओवरऑल वेलबींग, तो ओवरऑल मीन्स पूरी तरीके से और वेलबींग भलाई। तो हमारी एक तो उत्पादकता बढ़ सकती है और पूरी तरीके से हमारी भलाई हो सकती है। तो हमारे भलाई के लिए ही है हम बुरी आदतों को छोड़ दें। It takes discipline and determination to establish और चेंज हैबिट्स। अब बोलना तो बहुत आसान है, लेकिन इट टेक्स, तो हम बुरी आदतों को छोड़ना, इट टेक्स डिसिप्लिन, उसके लिए क्या होगा, डिसिप्लिन मीन्स अनुशासन, डिटर्मिनेशन मीन्स दृढ़ निश्चय, अपना दृढ़ संकल्प करना पड़ेगा। टू एस्टैब्लिश, टू के साथ वर्ब फर्स्ट फॉर्म यूज्ड है, ठीक है, तो ये उद्देश्य बताता है कि डिसिप्लिन और डिटर्मिनेशन किस चीज के लिए, एस्टैब्लिश करने के लिए, स्थापित करने के लिए, और चेंज हैबिट्स, या तो अपनी आदतों को चेंज करने के लिए हमको अनुशासित बनना पड़ेगा, दृढ़ निश्चयी बनना पड़ेगा। तो ये दो चीजों की आवश्यकता होती है अगर हमको प्रोडक्टिव बनना है और लाइफ में आगे जाना है, तो बुरी आदतें तो त्यागनी पड़ेंगी। Over time habits become ingrained in our lifestyle. Over time, समय के बीतने के साथ साथ हैबिट्स बिकम, जो आदतें हैं वो बन जाती हैं इनग्रेन्ड। इनग्रेन्ड मीन्स कोई भी आदत या कोई भी सोच जो है हमारे साथ लंबे समय तक रहे। तो अगर हमने अच्छी आदतें बचपन से सीखी हैं तो वो हमारी पर्सनालिटी का एक हिस्सा बन जाएंगी। इसीलिए habits become ingrained in our lifestyle, हमारे जीवन शैली में वो इनग्रेन हो जाती हैं, लंबे समय तक रह जाती हैं।
तो अच्छा है जितनी जल्दी हो सके बुरी आदतों को दूर रखें अपने से और अच्छी आदतें अपनाएं ताकि हमारी पर्सनालिटी भी उसी हिसाब से विकसित हो सके, डेवलप हो सके। देयरफॉर, इसलिए it's essential to foster habits that align with our goals and values. Therefore इसलिए इट्स, ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है इट इज का, इट इज एसेंशियल, एसेंशियल ज़रूरी, टू फॉस्टर, और फॉस्टर का मतलब होता है कि विकास में मदद करना, विकसित करना, विकास में मदद करना। To foster habits that align, align का मतलब होता है कि विचारों का समर्थन करना, और किसके साथ, with our goals and values, मतलब जो भी हमारा लक्ष्य है, गोल्स हैं और वैल्यूज हैं जो हमारे जीवन के मूल्य हैं, उनके साथ साथ हमारी जो ये हैबिट्स हैं वो सेम पैरेलल चले, ठीक है, सेम ही लाइन पर होना चाहिए। जैसे कि हमारा जो गोल है, हमने बहुत अच्छा गोल अपने लिए सेट किया है, तो उसी हिसाब से हमको हैबिट्स भी अपनानी पड़ेंगी, तभी हम वो गोल को अचीव कर सकते हैं। तो जो हैबिट्स हैं that align with our goals and values, तो हमारी हैबिट्स हमारे गोल्स के हिसाब से हमको रखनी चाहिए। As they shape our character and influence our success. As क्योंकि, they means habit, shape our character, character चरित्र, शेप एक आकार देती हैं, इन्फ्लुएंस प्रभावित करती हैं, आर सक्सेस हमारी सफलता को। यहां से एक बार पढ़ेंगे, therefore it is essential to foster habits that align with our goals and values. तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हम विकसित करें अपनी हैबिट्स को उस तरीके का जो कि हमारे गोल्स को पाने के लिए और हमारे मूल्यों के हिसाब से चलें। As they shape our character, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं हैबिट्स, वो तो हमारे चरित्र को एक आकार देती हैं और प्रभावित करती हैं हमारी सफलता को। हमारी सफलता हमारी आदतों पर निर्भर करती है, तो अगर हमारी आदतें अच्छी हैं तो हमको सफलता भी ज़रूर मिलेगी। सो फ्रेंड्स, हमने हैबिट्स के ऊपर ये पूरा पैराग्राफ पढ़ा, समझा और काफ़ी अच्छी vocabulary हमको सीखने को मिली। सो आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel. आपको इसी तरीके के reading related, knowledge related videos रोज़ मिलते हैं यहाँ पे। Thank you everybody for watching. See you next time.